हेलो फ्रेंट्स यह हमारी एक लगजरी रिसॉर्ट पुजक की साइट है वह में गेट है अभी वह भी चेंज करेंगे हम पुराना लगा हुआ है और यह हमारी रोड बन रही है में एंट्री आने की जो हम पात्वे बोलते हैं दोनों तरप आपकी प्लांट लगें अभी और भी लगेंगे अजकल बढ़साथ का सीजन तो इन रास्ता यहां से आ जाएगा कुटमर यहां एंट्री करेगा कि और उसके बाद जो यह एंट्री है और यह हमारी कोटेज हैं टोटल सूला कोटेज हैं बीच में फाउंडेशन बनी नहीं है यह सॉलेड वाल पैनल की है सारी कोटेज आपको अंदर से दिखा देता हूं तो यह हमारी कॉटेज है कि अपको अंदर दिखा देता हूं एक बार पहले और कॉटेज का लियाउट अलग-अलग है टाइप पर यहां पर सुरू में हमारी एक छोटी सी बालकन ही है कि इस साइड से स्ट्रेट जा रहे हैं और इस तरह हम रेलिंग लगा देंगे इंदर खुला ओपन रहेगा कि आपके सॉलिड वाल पैनल है इंकि हाइट देख लिए आप यह नीचे चैनल है इसके बारे में डीटेल बताएता हूं आपको दो फिट चौड़ा है और दस फिट हाइट पूरी प्रापर है डोर विंड़ो इसके डोर ऐसे हो जाते हैं कि यहां पर एल से विंड़ो है यह फ्रेंच विंड़ो बनेगी उपर बारे में हमका बोट लगा हूँ है इसमें रूफिंग में सिंगल्स लगेंगे तो अभी जरा बारे इसका मौसम ठीक हो जाए कि उस सिंगल्स को नो धूब चाहिए होती है तो उसके बाद ही वो लग पहेंगे है यह 25 बाई 25 का रूम है यह बहुत बड़ा रूम है हम लगजरी सेग्मेंट पर पार्टिशन आजएगा इदर बैड एरिया हो जाएगा पूरा तो यहां पर पार्टिशन आजएगा इस लोवे से उदर हमारा एल से तोफा लग जाएगा और विंडो के साथ भी सिटिंग है आप बैट के बाहर का व्यू ले सकते हो यह है और बा दोड़ से इदर पुरा चेंजिंग रूम है यह ड्राइ एरिया है पूरा और इदर पूरा वैट एरिया है अगर आट फिर चोड़ा है शत्रावाई आट का है यह तो यह आपके सॉलिट बाल पैनल है है हम दिखिए पास से दिखा जोंको सबको डाउट होता है यह टूट आएगा जानबट लोट देंगे अब बहुत हैपी होता है 110 के लिए को एक पैनल होता ही है और पैनल जो है नो उपर लोह से भी पूरा स्कूर्ड नट बोर्ड हो जाता है तो वैसे भी नी जाने वाला है और यह चैनल जो आप देख रहे हो यह उपर नीचे से यह सी कैप है पर नीचे से चैनल को पकड़के रखता है पैनल को पकड़के रखता है तो यह हमारा पूरा डिजाइन होगी है तो यह सॉलेड वाल है इसमें एक साइड ऐसा ग्रूब होता है मतलब मेल फी मेल बोलते है जनर्रल बासा में तो इस साइड है और एक साइड से यह निकला हु प्लाइंग्स लग गए हैं पूरे प्लाइंग्स लग गए हैं यह सारा यहां पर वोडन सीलिंग हो जाएगी अब जरह मौसम ठीक होते हैं तो आपको दुबारा इसको एक वीडियो दूँगा पहले भी दिया था मैंने आप देखेगा यह 15 दिन में देखा यह राजिस्तान क यहां पर यह प्लाइंग्स फिक्षिंग चल रही है है ऐसे लगते हैं एक के उपर एक लगते चल के एसे लग जाते है इसमें कपलस प्लस प्रेंट होता है इसकुरू भी छुग जाता है आपको इस पर एक लगाने से इनकी लगा कैसे है देखे आप इस्टार इस्कूर दिख रहे न यह लोहे पर लग जागा यह पूरा यह लग गया आपका यह तो जैसी दूसरा चड़ेगा पैनल लिए इसको पराज़ेगा और यह हमारा वुडन का टेक्शर है जैसा वुडन प्लैंक्स में होता है यह हमारी कोटेज है को कॉलम में की दोनों तरब चैनल लग जाता है तो इसको ऐसे पकड़ लेता है अगर आप खुछ से बना रहे तो आप इसको लोहे में ही बना सकते हो वह सस्ता पड़ेगा लोहा लेकिन आप ध्यान देना कि उसम प्राइमर जरूर करा लेना कि देखो यह इतना ह कि आप भी बनवा सकते हैं खुछ सभी कि मैं उधर दिखाए तो आपको तो यह हमारा सी चैनल है इसकी चोड़ाई है तीन इंची है यहां से 75 और हमारा पैनल भी 75 तो इसके अंदर अच्छे से फिक्स रहत है और अपना लाइन लेवर करने जैसे आप जो फांडेशन बन ग सब्सक्राइब उससे ग्रॉट हो जाएगा नीचे आप इसको ड्रिल हैमर मसीन से ड्रिल कर दोगे उसके बाद आप इस पर पैनल रखते जाओ पैनल एक दूसरे में फंसते जाएंगे जहांसे एक कॉलम से एक कॉलम से और दूसरे कॉलम के भी चैसी आएगा तो ऐसा है तो यह पूरा एक बॉक्स बना बड़ा है यह हिलेगा नहीं बिल्कुल भी है यह है अधि आपको 15-20 जिमने आपका इस्ट्रक्चर पूरा रेडियो जाता है मौसम ने साथ दिया तो यह बहुत बड़ा लकुला बातरूम है आप आराम से गिन सकते हैं दो फिट दो फिट दो फिट दो फिट ऐसा एक फिट दोनों को जोड़ गया तो अच्छी कासी हाइट होती है इसकी बहुत सारे लोग डाउट करते हैं बहुत हैवी है अपको तोड़ने पर आएगा थोड़ा लेके तो क्या बोलें उसको एगी है जमीन से टॉप में वहां पर जाके सीलिंग लगेगी आपकी जो भी रनर लगेंगा इसको पर अभी त काल रहा है टॉप टॉप पुरानी बनीवी कोटेज में आपने लेगा एक मेंबर हो रहा है तो वहां पर आपको और सीलिंग के अंदर दस प्विट मिल जाता है तो दस प्विट एक अच्छी आई टूई यह हमारी विंडव है क्योंकि हमारी पीछे बहुत प्यारा उजी ह पहाड़ी गार दिखाई देगी घास हो चुकिया है कि अब रूफिंग का इस्ट्रक्चर बन रहा है कि कितना पानी बढ़ा पड़ा है तो यहां देखो कि यहां ने जो फाउंडेशन की हाइट है ना पूरी बढ़ा के रिखिए और मिट्टी चड़ाई हुए शुरू मैंसे में वह देखे फाउंडेशन की हाइट तीन-तीन फिट रखी है क्योंकि रेतिली जमीन है यहां पा तो फाउंडेशन जमीन के हिसाब से बनाएं और पैसा कम है तो सोचने में अच्छा टाइम निकाले पहले जल्दी नखरें अगर पैसा कम है पैसा है तब कोई बात ही नहीं आप किसी को भी हायर कर लीजे तो मैं तो पहले अच्छे से प्लानिंग करके तब एक्स्यूट कर करें है कि देखें है कि देखें है कि प्लांट हमने दूर दूर लखें है कि देट दो-दो फिट पे बड़े होंगे ना यह लोग चिपका के लगा लेते हैं और यह पानी भरे तो जगह-जग अपने पाइप डाला हुआ है यह चोटे प्लांट हमने अभी लगा दिए बड़े प्लांट हम जो 12-15 फिट वाले पाम ट्री वह कुछ टाइम में लेके आएंगे जैसे मौसम ठीक होता है काम आगे बढ़ता है फिर आपको एक और वीडियो बना के अप्लोड गड़ दूंगा मैं तेंक्यू